गुड मॉनिंग मेरे परिवार वालो और मेरे फ्रेंस बहुत सारे डॉक्टर्स के तरह मैं भी बहुत परेशान हूँ इसले मुझे लगा कि शायद मैं आपको अगर कुछ-कुछ चीजे बताना चाहती हूँ और मैं शायद अगर यह बताऊंगी और अगर आप लोग सेफ रह की हालत खराब होते जा रही है बॉंबे की हालत तो इतनी खराब है कि हमारे हॉस्पिटल में आइसी यू बैद बेटिंग बे हैं पेशेंस के लिए बैद नहीं है इस वेरी वेरी हेल्पलिस यहने मुझे इतना हेल्पलिस और लाचार कभी फील नहीं हुआ है अगर आपको लग रहा है कि आपको एक साल से करोना नहीं हुआ है इसलिए आप कोई सूपरहरो हो या आपकी इम्यूनिटी बहुत अच्छी है और आपको ऐसे कुछ नहीं होगा तो आप गलत फेमी में हो हम यंग लोगों को देख रहे हैं I mean we have a 35-year-old who's on the ventilator and we are not able to help people now so we do not want we really don't want any of you to be in that situation so sorry I think this emotional breakdown है हम doctors में अब सबको कोई समय हो रहा है because we've not been so helpless okay so most importantly please take care of yourself right now COVID is everywhere around you okay so अगर आप घर से बाहर निकलो maybe you're meeting your friends maybe you're meeting your family it does not matter you have to be masked okay just because आपको अभी एक साल से कुरोना नहीं हुआ है या आपको पिछते साल कुरोना होकर जा चुका है इसका मतलब यह नहीं है कि आपको वापस कुरोना नहीं हो सकता you can still get COVID तो please keep yourself very well masked at all times अगर आप घर से बाहर निकल रहे हो तो घर के बाहर निकलो mask होना चाहिए mask सिफ इदर रही mask पूरा नाक से पूरा यहां तक होना चाहिए दूसरी बात अगर आपको कुछ होता है अगर आपको बुखा रहता है या कुछ होता है पैनिक मत होई है do not get unneeded investigations done get in touch with me obviously immediately and most importantly आपके जो friends है या कोई भी है उनको बोलो पैनिक में होकर admit न होए hospital में फिलाल जो situation है वो ऐसी है कि बहुत सारे hospitals में stable patients admit हो रहे हैं और बहुत सारे लोग जिनको actually oxygen की जरूवत है उनके लिए हमारे पास bed नहीं है in fact हम लोग घर में लोगों को oxygen देके manage करने की कोशिश करें और ये हमने पहले कभी नहीं किया है कि हम इतने सारे लोगों के लिए beds दून रहे इतने सारे लोगों को घर में manage करने की कोशिश करें so please leave beds for people who actually need it who have pneumonia who need oxygen and who will need to be under very close medical care third thing if you have not taken the vaccine अगर आपने vaccine नहीं ली है किसी भी कारण से हो सकता है आप ट्रावल कर रहे हो हो सकता है आपको vaccine की हिचक हो हो सकता है आपने कुछ whatsapp पे forward पढ़ा हो कि vaccine के वज़े से कुछ side effects हो रहे कुछ हो रहे है it's untrue please take your vaccine यह हमको definite दिख रहा है कि जो लोगो के दो vaccine के shots होकर दो हफते हो चुके है उन में definitely हमको infection serious infections कम दिख रहे है और hospitalization ना के बराबर है so the vaccine is definitely helping okay so take care of yourself do not take COVID-19 likely please pray for the people in the hospital and please pray for the families and the caretakers of all these people in the hospital उनको आपके प्रारतना की बहुत जरूवत है और सबसे रदा जरूवत है कि आप अपना ध्यान रखे okay and बस घर पे रहो आप कुछ हफतों तक सिव घर पे रहो जब तक हम यह situation ऐसे handle कर सके कि हम at least कुछ हो जाए तो हम हॉस्पिल में पेशेंट्स को ले सके फिलाल हाला तैसी है कि डॉक्टर्स और डॉक्टर्स के रलेटिवस को भी नहीं मिल रहा है तो आप सोचिए कि इस अन absolutely helpless situation okay I think अगर हम सब इतना ध्यान रखेंगे we will definitely come through this second wave very well okay and then we will have to work on not allowing a third wave so third wave का हम बाद में सोचेंगे वो तो नहीं आना चाहिए पर जो ये second wave है इसे हमको कोई भी हालत में एकदम safely निकलना है okay take care I really love you